So our next chapter is unit second animals kingdom. Animals kingdom हमारा ये second chapter है. उसमें article 6 है. यह इस chapter का one article है. Who am I? आपको पहचानना है कि यहाँ पर animals दिये हैं. वो कौन से animals है? Read the questions and answer them with the help of pictures. यहाँ पर आपको questions दिये हुए है. उसको read करना है और कौन से picture के बारे में, कौन से animals के बारे में बोल रहा है? वो पहचानना है. Okay, so let us start. Question number one. Which bird was used to carry messages from one place to another in olden days? Means, पुराने जमाने में अभी तो mobile आ गया है, mobile से message करते हो, बट पुराने जमाने में mobile नहीं थे, तो कौन सा bird था जो messages transfer करता था एक जगा से दूसरी जगा. So, देखते हैं, आपने देखा होंगा, फिल्म में इसमें कौन सा bird होता है वो? पीजन. पीजन जो होता है न, तो पीजन को क्या करते हैं? छोटी सी cheat बनाकर उसमें write down करके, उसके leg में क्या करते हैं? चीट को बान देते हैं और फिर वो क्या करता है? एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जाता है और message को पहुंचाता है. Next, which animal loves carrots and lives in boros? अभी ऐसा कौन सा animal है जिसको carrot खाना बहुत पसंद है और वो बिल में रहता है, बरोज में रहता है. So, carrot किसको पसंद है? Rabbit को. Rabbit को carrot खाना बहुत पसंद है और वो बिल में रहता है. Next, which is the largest land animal? कौन सा animal? Largest means बड़ा animal है लेंड पर. जमीन पर सबसे बड़ा animal कौन सा है? So, आभी इस पूरे pictures को देखिए और बताए कौन सा animal largest है? यहाँ पर सबसे बड़ा animal elephant है. Elephant सबसे बड़ा animal है land पर. Okay? जमीन पर. Next, which animal cannot be seen in snow because of its white fur? जब snow होती है, जब बर्फ गिरती है, तो वो animal क्या हो जाता है? छुप जाता है, दिखाई नहीं देता क्योंकि उसके white fur, जो उसके body पर white hairs होते हैं, उस वज़ा से वो छुप जाता है. तो कौन सा है? स्नो में कौन सा animal रहता है? पोलार बियर. पोलार बियर, आइस लेंड पर रहता है, आइस लेंड पर जहां आइस होती है, और उसके body पर white fur होते हैं. नेक्स्ट, which reptile loves to eat frog? रेप्टाइल हमें पता है, जो rank कर चलते हैं, जमीन से चिटक कर चलते हैं, उन्हें रेप्टाइल बोलते हैं, तो कौन सा रेप्टाइल है? जो frog खाना पसंद करता है. तो देखेंगे, स्नेक, स्नेक जो है, वो frog खाना पसंद करता है, उसको frog खाना उसको बहुत पसंद है, स्नेक को. नेक्स्ट, which animal has longest life? कौन से एनिमल की, कौन से एनिमल बहुत ज्यादा जिन्दा रहता है, बहुत ज्यादे दिनों तक जिन्दा रहता है, सो, टॉर्टाइज, टॉर्टाइज जो है, वो बहुत ज्यादे दिनों तक बहुत सालों तक भी वो जिन्दा रह सकता है, बहुत बो एनिमी आफ स्नेक अभी एनिमी में दुश्मान दुश्मान को बोलेंगे इसनेक का दुश्मान सबसे ज्यादा कौन है तो मॉंगोस जो होता है एनिमल वो स्नेक का बहुत बड़ा दुश्मान है Next Which animal resembles Resembles means look like Means उस जैसा दिखना Which animal resembles human being Means कोन सा एनिमल है जो human being की तरह दिखता है So गोरिला गोरिला जो है वो human being की तरह look like human being next which animal carries babies in its pouch ये तो सबको पता है कि कौन सा animal है जो उसके pouch में उसके बेबी को carry करता है रखता है so kangaroo kangaroo का जो सामने side pouch होता है तो उसमें वो अपने बेबी को carry करता है next which reptile can change its color अभी ऐसा कौन सा reptile है जो उसका color change करते रहता है so it is chameleon chameleon जो होता है वो अपने color को change करते रहता है so this is chameleon यहाँ पर हमारा article who am I यहाँ finish होता है so let us see next article animal has this अभी has this means यहाँ पर आपको कुछ animals के parts दिखाए है क्या कौन से animal के वो बताना है so देखते हैं different animals have different look हर animal का अलग-अलग look होता है given below are some body parts of different animals यहाँ पर अलग-अलग animals के यहाँ पर body parts दिए हुए है वो हमें पहचानना है कि कौन सा animal है identify them by looking their body parts fill in the missing letters to get the names of these animals अभी हमें identify करना है यह body parts को देखकर कि कौन से animal है और missing letters को fill करना है okay so let us start see in this picture strips यह किस animal के body पर आपने देखा है strips black strips years tiger यहाँ देखो यहाँ टी दिया है यहाँ आर दिया है first letter and last letter बीच के missing है साम लिख लेते हैं tiger की spelling टी आई जी ए आर टाइगर टाइगर ओके लोके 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 अन सेकेंड पिक्चर यहाँ पर सिर्फ शेल दिया गया है shell means उपर का जो cover hard cover होता है तो वो दिया हुआ है hard cover किसके body पर होता है tortoise पर भी होता है और snail पर भी बट यहाँ पर snail का shell है यह तो snail लिख देते हैं s-n-snow a-i snail snail capital में लिख लेते हैं s-n-a-i-l snail okay अब यह जो horns है यह जो sing है sing किसको होते है यहाँ c है और यहाँ w है means यह cow cow जो है उसको horns होते है okay next scales यह जो आप देख रहे हो तो यह आपने कौन से animal पर देखा है snake बार तो यह snake का body part है s-n-snow a-sne-co capital में लिखना है snake snake नेक्स्ट पॉस मिन्स पंजे पंजे किसको होते है ऐसे पंजे यहाँ c-d-i means cat c-a-t पाउच हमने अभी पीछे देखा है कि कौन से animal के body में पाउच होता है so kangaroo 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 k-a-n-a kangaroo kangaroo okay hooves hooves means यह जो खुर होते है न तो वो किसको होते है तो वो खुर होते है horse को h-o-r horse horse okay next यह sports आप आपने कौन से animal पर देखा है yes lipad यह पैट यह होता है l-e-o-p-a-r-d lipad यह होता है उसके body पर यह sports होते हैं next fur फर में जो नर्म नर्म soft hair जो होते है वो beer b-e-a-r beer के body पर होते है next यह tusks जो है यह दांत बड़े-बड़े वो किस animal के body part है yes elephant e-l-e-p-h-a-n-t elephant okay तो इस तरह हमारा seven जो आर्टिकल था animal has this कौन से animal को कौन से animal का body part है वो यहां complete होता है thank you for watching 13 13 15 16 20